नमस्कार न्यूस्क्री के डेली राउंड़ अप में आपका स्वागत है अगे नजर डालते हैं एक बार हेडलाइन्स पर देश में कुर्णा के 37,724 नए मामले कुल मामलों की संख्या 12,00,000 के करीब इंडिगो में 10% कमचारियों के छटनी का एलान, एल इंडिया बिना वेतन छुट्टी पर भेजने को तयार अन्याय में लिप्ता योगी का रामराज, नितीश का सुशाशन और अन्य के इंडिया सुशाशन मंताले द्वारा बुद्वार 22 जुलाई की सुबा आठ बिर जारी ताजा आकडों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कुर्णा संक्रमन के 37,724 नए मामले सामने आए इसके अलावा कुर्णा से 748 मरीजों की मौत हो चुकी है इनमें से 38 फिस्दी यानी 246 मरीजों की मौत अकेले महराश्र में ही हुई साथ ही इसी बीच राहत देने वाली बात या आई है कि बीते दिनों कुर्णा से जूज रहे 28,472 मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है देश भर में अब कौर्णा अवारे से संक्रमित मरीजों की संख्या 11,92,915 हो गई है स्वास्तर मंत्राले की तार्या जानकारी की अनुसार अभी तक तुरिशत दसंबलों 1,2 फिस्दी यानी 7,53,050 मरीजों को ठीक किया जा चुका है लेकिन संक्रमित की कारण अभी तक 28,732 मरीजों की मौत हो चुकी है इसी के साथ देश में कुल सक्रिय मामलों की संक्या बढ़कर 4,11,133 हो गई है ICMR द्वारा 22 जुलाई के उजारी आकड़ों के अनुसार अभी तक कुल 1,47,24,546 सैंपल की जांच की गई जिन में से 3,43,243 सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में ही हुई है आईए बढ़ते हैं अब दूसरी ख़बर की तरफ कुर्णा और लॉकडाउन के कारण गंभीर आर्थिक संकर का दावा करते हुए देश की सबसे बड़ी विमान कंपनी इंडिगो ने अपने 10 फीसदी कर्मचारियों को निकालने का फैसला किया है यानि लगभग 2200 लोगों की नौकरियां जाएंगी लेकिन यह सिर्फ इंडिगो का ही संकट नहीं है बलकि एरलाइन्स स्टेटर में काम करने वाली सभी कंपनियों का मामला है कई कंपनियों ने अपने कर्मचारियों को बिना वेतन की छुट्टी पर भेज दिया है यहां तक कि सरकारी एरलाइन्स कंपनी इंडिया ने भी अपने कर्मचारियों को बिना वेतन पर छुट्टी पर भेजने की योजना बनाई है जिसका वहाँ के कर्मचारी सहीर्थ रूप से विरोध कर रहे है खोच खबर में वरिश्ट पत्रकार भाशा सिंग ने बिहार में कौर्णा से बिगड़ते हालात उत्तर प्रदेश में बढ़ते गुंडा राज पर उठाए सवाल लेकिका अरुन्धती रॉय के जेल में सजा काट रहे प्रोफेसर जीयन साही बावा को लिखे पत्र के मजमून पर चर्चा की और भीमा कोरे गाव मामले से गिरफतार कौर्णा से जूज रहे वरिष्ट कांट्रकारी कभी वरवरा राव की नाजुक स्थी पर भी चिंता जताई आई ये सुनते हैं भाशा को आज हम रुख करेंगे हिंदी पट्टी के दो एहम राज्यों की तरफ बिहार और उत्तर प्रदेश बिहार में एक तरफ कोरोना का संकट है दूसरी तरफ बाढ़ का और थीसिश दरफ चुनावी तैयारी का हमारे पास जो खबरे आ रही हैं वे बता रही हैं कि भाश्पा सहिद नितीश सरकार जिस तरह से कोरोना संकट में भी पूरी देश की मशीनरी को पूरे प्रदेश की मशीनरी को उसने जोग रखाया चुनावी तैयारी में वर्चुल रैलियों में उसे करोना पूरी तरह से फैल चुका है इस पर नेशनल मीडिया के अध्यान तब गया जब बिहार सरकार में एक जो वरिष्ट पतारिकारी थे उमेश रजग उनकी मौत होती है करोना से इतने सीनियर अधिकारी की बिना इलाज के वी मौत ने लोगों को डराया उस तब लगा लोगों को कि बिहार में जो घटित हो रहा है वह सिर्फ भूमिहीन किसान के साथ नहीं वह सिर्फ एक टीचर हैं उनके साथ नहीं या किसी के साथ भी घटित हो सकता है और इस पर सरकार की पूरी की पूरी अंदेखी बनी हुई है साथी साथ असर में जो बाड़ की स्थिपी है जिसमें सौ से अधिक जाने जा चुकी है इस पर भी बहुत कम बात्चीत हुई है इन सब पर बात करने के लिए बहुत ज़रूरी है सरकार पर सवालिया निशान उठाना यह निशान उठाना के निटीश का विकास कहा गया जब सडके की सडके बही जा रही है तब यह सवाल आखिर कौन उठाएगा कि जब करोना का खत्रा इतना तगड़ा है तब आखिर भाष्पा सहित निटीश किस तरह से इस राज्जी को चुनावी चक्की में जोगने को तया बिहार में अगर कोरोना की मार है बाड की मार है तो उत्तर प्रदेश में गुंडा राज की मार है वही उत्तर प्रदेश जहां भव्वे दिव्वे राम मंदिर बन रहा है राम राज की बड़ी-बड़ी बाते हो रही है वहां राम राज कम से कम गुंडों के लिए तो सौ गाजियाबाद में जो वाक्या हुआ जो कैमरे पर कैद हुआ और जिससे सामने आया कि किस तरह से गुंडे खुले आम एक पत्रकार तक को बक्ष नहीं रहे हैं उस पत्रकार को जिसने अपनी जो भांजी है उसके साथ जो छिडखानी कर रहे हैं कि गुंडे उनके खिलाफ 16 तारिक को एक रिपोर्ट दर्स कराई थी थाने में पुलिस वाले ने उस पर तो कुछ नहीं किया और फिर होता यह है कि 20 तारिक को यह पत्रकार जिनका नाम है विक्रम जोशी यह जब अपनी बेटी के साथ जा रहे थे बाइक पर उनको रोका गया उनको मारा गया और फिर चलते चलते उनके सर पर गोली मार दी गई आप वीडियो देखिए यहाँ पर विक्रम की जो बेटी है वह किस तरह से बिलख करो रही है मदद के लिए वहार लगा रही है और यह वाक्या चूकि कैमरे पर कैद हुआ इससे पता चलता है कि योगी राज में जो रामराज आय है वह कितना चौत तरफा है क्योंकि यह हमला पत्रकार पर हुआ दिन दहाडे हुआ कैमरे में कैद हुआ इसलिए यहाँ पर तो कारवाई होती दिखाई देती है यहाँ पर आनन फानन में कुछ लोगों को गिरफ्तार किया जाता है लेकिन हम यह जानते हैं कि इस तरह कि अ तरह खड़ में जहां वरिष्ट पत्रकार और परियावरन एक्टिविस्ट राजीव नयान बहुगुणा पर हमला किया गया दिन दहाडे उनके घर के पास हमला हुआ और आप फोटो देख रहे होंगे उनकी आँप पर बहुत चोट आई है पूरा चहरा सूजा हुआ है औ पर सरकार का विरोध करना उत्तरा खड़ में बंद करें नहीं तो उनकी जान के लाले पड़ जाएंगे और यह सब खुले आम सोशल मीडिया पर वो रहा था जिसके बारे में राजीव नयान बहुगुणा लगातार खुद बहुत बहादरी से सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं जिन्होंने उत्राखड में परियावरण की रक्षा के लिए बहुत एहम आंदोलन चलाया और खुद राजीव भी इस समय भाश्पा सरकार जिस तरह से उत्राखड में परियावरण का दोहन कर रही है उसे नुकसान पहुचा रही है उन तमाम नीतियों पर कड़े करते हैं कि वस्वस्थ हो जाएं लेकिन पूरे प्रदेश का जो हाल है आजमगड के सराय मीर में जो घटना हुई उससे कम से कम एक बात बहुत साफ है कि दलितों को और खास्तोर से दलित महिलाओं को जिस तरह से गुंडा कको ने अपने निशाने पे लिया है उन्हें बच पास के जो गुंडे थे उन्हें छेड़ने लगे जातिकत गालियां देने लगे और विरोध करने पर उनकी पिटाई करने लगे जब उनकी आवाजे सुनके परीजन उनके वहां पर आए उनकी भी पिटाई हुई बड़े पैमाने पे लोग घायल हुए 65 साल की जो एक महिल उनकी जो हमें फोटो और वीडियो देखे हैं जो आपको इस समय दिखाई दे रहे होंगे उनसे कम से कम एक बास साफ होती है कि इतना दबाव लगाने के बावजूद पुलिस प्रशाशन सही समय पर हस्तक शेप नहीं करता FIR हुई बहुत बाद में FIR हुई और FIR ने भी जो मामला बनाया गया है वो बहुत धीला ठाला मामला बनाया गया है गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई है यहां की गाओं की महिलाओं ने हमें बताया कि क्योंकि बरसाथ के समय जो घर में शौचाले बने हैं उनमें पानी भर जाता है उनको इस्तवाल करने लायग नहीं रहते इसलिए उन्हें बाहर जाना पड़ता है उसकी वज़ा से लगातार जो गाओं के गुंडा तक्व हैं उन्हें निशाने पर लेते हैं और उन पर जातिगत लांचन लगाते हैं यह सब कुछ योगी राज में बिलकुल निर्दवन्द चल रहा है कहीं से भी कोई टोक, कोई सजा मिलना किसी की भी कोई नजीर, कोई उदाहरन हमें देखने को नहीं मिलता ऐसे अत्याचार, अंगिनत अत्याचारों की कहानिया, वारदातें, क्राइम इंसिडेंस हमारे देश में चारों तरफ फैले हुए हैं और ऐसे बाहौल के बीच में एक पत्र हमारे भीच आता है जिसे पढ़ा जाना, समझा जाना बेहर जरूरी है इस से आप सहमत हो सकते हैं, असहमत भी हो सकते हैं, यह सब हमें अधिकार है लेकिन यह पत्र दूसरे धंका एक परिद्रश्य हमारे सामने खड़ा करता है यह पत्र लिखा है हमारे दौर की बहुत ही एहम लेखिका, विचारक और चिंतक अरुन्दिती राये में अजीवन कारवास की सजा जेल रहे प्रोफेसर जीएन साही बाबा के नाम प्रोफेसर जीन साई बाबा देश की राजभानी दिली में अंग्रेजी पढ़ाते थे और उन्हें माववादी होने के आरोप में गिरफतार किया गया और उसके बाद वहाँ पर उन्हें सजा दी गई वे 90 फीसदी से अधिक विकलांग है यह पत्र प्रोफेसर जीन साई बाबा के नाम है यह पत्र अंग्रेजी में उन्हें ने लिखा है और यह पत्र इसलिए भी बहुत एहम है कि जिस समय प्रोफेसर जीन साई बाबा हूँ या वरवरा राओ जैसे जो कभी और लेखक गौतम नौलखा, आनन तेल तुम्डे, सुधा भारतवाज, अंगिनत लोग जो राजनितिक अक्टिविस्ट हैं, हुमन राइट अक्टिविस्ट हैं, भीमा कोरे गाओं में जो गिरफतार हैं उस मामले में, वे सब अंदर शायद आपको याद आया हो, यह वही पुलिस अधिकारी है, जिसे जम्मो कश्मीर में पकड़ा गया था, दिल्ली चुनाओं से ठीक पहले, वह दिल्ली आ रहा था इन आतंखवादियों के साथ, यह आतंखवादी बेहद ही खतरनाक थे, यह खुद पुलिस अधिकारियों का कहना था, जिन पुलिस अधिकारियों ने इसे गिरफतार किया था, उन्होंने खुद कहा था कि इसके साथ आतंखवादियों जैसा ही सुलूप किया जाना चाहिए, लेकिन देखिये, यह व्यक्ति आज छूट चुका है, जेल में नहीं है, इसकी रिहाई के लिए किसी न देख पढ़िये, तब पता चलता है कि जो पूरा का पूरा सिस्टम है, जो स्ट्रक्चर है, वो किस तरह से जन्ता के पक्ष में आवाज उठाने वालों के खिलाव है, यह पत्र बहुत ही गद्यात्मक है, पॉलिटिकल विजन के साथ है, यह शुरू होता है उनके उपन्य वरिष्ट कवी वरवरा राव का, जो इस समय जीवन के लिए संघर्ष कर रहे हैं अस्पताल में, और यहाँ पर अरुंदुती बहुत ही एहम बात कहती है, कि वरवरा राव का जेल में होना, उस तरह से होना है, जैसे एक modern monument का जेल में होना, दोस्तों, वरवरा राव बहु परेल में नहीं जाते, लेकिन यहाँ जो एक आस की किरन हमें दिखाई देती है, अरुंदुती के पत्र में और वरवरा राव की कविता में, वह हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे, अरुंदुती ने सही कहा है, कि यह जो अन्याय का दौर है, यह हमेशा यूही जारी नह लोग लगातार जिन्दा रहेंगे, आज हम अपने कायटरम का समापन वरवरा राव की एक प्रसिद्र कविता के कुछ अंच के साथ कर रहे हैं, वैसे ही छिपाये कहदो वह बात, जिससे धड़के सब का दिल, सुगंदों से भी जब खून तपक रहा हो, छिपाया नहीं ज जा सकता उसे शब्दों की ओठ में, जखमों को धूने वाले हाथों पर भीग भीग कर छाले पड़ गए हैं, और तीर से निशाना साधने वाले हाथ, कमान तामने वाले हाथ, जुलूस के लहराते हुए जंडे बन गए हैं. जीवन का बुद बनाना, जीवन का बुद बनाना, काम नहीं है शिर्पकार का, उसका काम है पथर को जीवन देना, मत हिच को, मत हिच को और शब्दों के जादूगर, जैसा जो है वैसा कह दो ताकि वह दिल को छूले. आज के डिली राउंड अप में बस इतना ही इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं इन सब्सक्राइब किजे यूट्यूब पर देखते रहे नूस्क्लिक धन्यवाद